विमेन लेट डेवलेप्मेंट मोड़ल पर हमने काम किया है। इनोवेशन हो, एंप्लोईमेंट हो, एंट्रेप्रिनर्शिप हो, हार सेक्टर में महिलाओं के कदम बढ़ते जा रहे हैं। महिलाएं सर्त भागी जारी बढ़ा रहे हैं। आज कि अनेक खेत्रों में आज हमारी रक्षा खेतर में देखीक है। हमारी आर्मी हो, हमारी नेवी हो, हमारा स्पेस शेक्टर हो, आज हमारी महिलाओं का हम जम खम देख रहे हैं, देश के लिए हैं, लेकिन दुसरी तरफ कुछ चिंता की बाते भी आती हैं, और मैं आजलाल के लिए से, फिर बार एक अपनी फीड़ा व्यक्त करना चाहता हैं, एक समाज के नाते, हमें गंबीरता से सोचना होगा, तो हमारी माताओं, बेहनों, बेटियों के प्रती जो अत्याचार हो रहे हैं, उसके प्रती देश का अक्रोष है, जन सामाने का अक्रोष है, इस अक्रोष को मैं महसूस कर रहा हूँ, इसको देश को, समाज को, हमारी रवच्ज सरकारों को, गंबीरता से लेना होगा, महिलाओं के विरुद्ध, अपरादों की जल्द से जल्द जाच हो, राक्षसी कुरुत्य करने के वालों को जल्द से जल्द कड़ी सजा हो, वो समावाज में विश्वात पैदा करने के लिए जरूरी है मैं ये भी बताना चाहूंगा, कि जब बलातकार की अब महिलाओं पर अत्याचार की घटनाएं घटती हैं, तो उसकी बहुत चर्चा होती हैं, बहुत प्रचार होता हैं, मिडिया में छाया रहता हैं, लेकिन जब ऐसे राक्षसी मनोवृत्ती व्यक्ति को सजा होती हैं, तो खबरों में कहीं नजर नहीं आती हैं, कौने में कहीं पड़ा रहे हैं, अब समय की मांग है, कि जिनको सजा होती हैं, उसकी व्यापक चर्चा होता की, ऐसा पांप करने वालों को भी दर पैदा हो, कि पांप करने की साहलत ये होती हैं, कि फांसी पर लटकना पड़ता है, औ मुझे लगता है कि डर पैदा करना बहुत जरूरी है